नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। Rewa के रायपुर कर्चुलियान थाना क्षेत्र अंतर्गत सिरखिनी गांव से 16 साल की बच्ची की शादी रचाने का सनसनीखेज मामला सामने आया है, जिसके बाद मौके पर पहुंचे प्रशासनिक अमले ने शादी को रुकवाते हुए दोनों ही पक्ष के परिजनों पर मामला पंजीबद्ध किया। भारत में बाल विवाह रोकने की कवायद वर्षों पहले शुरू हुई। बाल विवाह के खिलाफ मुहिम छेड़कर इस कुप्रथा को रोका गया। बाल विवाह के मामले सुनने में कम आते हैं क्योंकि लोग जागरूक हो रहे हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि ये मामले पूरी तरीके से खत्म हो गए हैं। भारत में बाल विवाह सदियों से प्रचलित है और यह किसी धर्म विशेष से नहीं होकर सभी धर्मों, समुदायों और वर्गों में लंबे समय से चली आ रही एक प्रथा है। वर्तमान समय में यह प्रथा ग्रामीण इलाकों में ज्यादा देखने को मिलती है, जिसका ताज़ा उदाहरण सामने आया है Rewa जिले के रायपुर कर्चुलियान थाना क्षेत्र अंतर्गत सिरखनी गांव से, जहां एक पिता की मर्जी के खिलाफ 16 साल की बच्ची का मामा और मौसी के द्वारा उसका बाल विवाह कराया जा रहा था। इस पूरे मामले में हैरान करने वाली बात यह है कि बेटी की शादी के लिए उसका पिता ही राजी नहीं था, बावजूद इसके बच्ची के मामा और मौसी ने जबरन उसकी शादी कराने का प्रयास किया। वहीं शादी रुकवाने गए प्रशासनिक अमले के सामने 16 साल की दुल्हन खुद शादी करने की जिद कर रही थी। इसके बाद भी प्रशासन ने शादी रुकवाई। शिकायत के आधार पर मौके पर पहुंचे प्रशासनिक अमले ने शादी को रुकवाते हुए वर और वधू दोनों ही पक्ष पर प्रकरण पंजीबद्ध किया है। इस दौरान 16 वर्षीय दुल्हन ने प्रशासनिक अमले के सामने शादी रचाने की जिद की, जिसके बाद काफी समझाइश के बाद उसे शांत कराया गया। दुल्हन का यह कहना था कि घर में उसकी पढ़ाई रुकी है, जिससे शादी के बाद वह अपने ससुराल जाकर अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाना चाहती है। इस बात से यह साफ नजर आ रहा था कि जो लड़की थी वो पढ़ना चाहती थी और शायद अपने घर में उसे पढ़ने नहीं दिया जा रहा था, शादी का दबाव बनाया गया और वह यह सोच रही थी कि अपने ससुराल जाकर वह अपनी आगे की पढ़ाई पूरी कर सकती है। बच्ची के दलील के बाद भी प्रशासनिक अमले ने उसे नजरअंदाज किया और बाल विवाह को रुकवाया। बताया जा रहा है कि बच्ची अपने मामा और मौसी के साथ रहती थी, जहां उसके पिता की मर्जी के बगैर मामा और मौसी के द्वारा उसकी शादी कराई जा रही थी, जिस पर शादी के दौरान बच्ची के पिता और बुआ ने शादी पर ऐतराज जाहिर किया और मामा और मौसी पर आरोप लगाते हुए कहा कि उन्हें खुद सही समय पर शादी की जानकारी नहीं दी गई, जिसकी वजह से यह बाल विवाह होने जा रहा था। फिलहाल बाल विवाह को रोक दिया गया है और आगे की कार्यवाही की जा रही है।
सर, एक बाल विवाह की कार्रवाई हुई है कल।
हाँ, रायपुर थाना क्षेत्र के सिरखनी गांव का मामला आया था संज्ञान में। तो महिला बाल विकास से और पुलिस थाना और नायब तहसीलदार मैडम, ये सब लोग गए थे वहाँ और जानकारी लगी थी विवाह का प्रक्रिया शुरू थी वहाँ, तो विवाह प्रक्रिया को रोक दिया गया था, विवाह नहीं हुआ था। और महिला बाल विकास से इसमें जो अधिकारी हैं वो इसकी जांच कर रहे हैं, जांच करके जैसा प्रतिवेदन देंगे पुलिस विभाग द्वारा कार्रवाई की जाएगी।